पूरे दिन ब्रिश्चिक राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी मंगल देव है चंद्रमा आनुराधा नक्षत्र में सुबह सवा साथ बजे तक चलते रहेंगे तत्पस्चात जेश्ठा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे आज के जन्मे जातक सुन्दर, दानी, संतोसी, धार्मिक और यसस्री होते हैं ऐसे जातर्क चतूर, वैभाशाली, हिमती, दिढ़निश्चाई और तर्क शास्त्री होते हैं वैग्यानिक कारियों में रूची रखने वाले सुबह संपन, असपस्टवादी और मित्रों के सहयोगी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा मंगल और बुद्ध की इस्थिती अनकूल रही तो पून सफल होंगे ऐसे जात्कों की 27 दिन बाद पूना इसी नक्षपर में गंड़ भूल शान्ती करानी चाहिए शुक्र अपने मित्रों राशी से निकल कर करक राशी में प्रवेस कर चुके हैं बुद्ध, राहू और शुक्र की यूती करक राशी में एक साथ हो चुकी है जिसका प्रभाव प्रतेक जात्कों पर उनकी अपनी महादसा और कारकों के अनसाथ चलता रहेगा मेश राशी के जात्कों के लिए स्वास संबंधी मामलों में सुधार होगा मानसिक उत्साह में बिद्धी होगी मगर मन में नकारात्मक विचारों का उच्छना स्वावाविक है चंदर्मा बुद्ध के नक्षत्र में जलना हैं कारेच छेतर में विस्तार होगा और रुकी हुई योजनाय पूरी होगी नई कार योजनाओं का प्रस्ताव और उसके विकास के प्रति उत्साह और रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी संबंधित मामलों में यातरा का योग भी बनता है आठिक लावमन मुताबिक निलता रहेगा और साजेदारी की प्रस्ताव लावदायक रहेंगे बच्चों और घर परिवार से संबंधित मामलों में आत्मिश्वास बढ़ेगा विद्याक्तियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा मगर वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश राशिके जात्कों के लिए स्वास संबंधित सावधानी रखनी चाहिए नसों से संबंधित दिकतें और हड़ी संबंधित समस्याएं बढ़ सकती है हाला कि ग्रिहोप योगी बस्तुओं में निवेस का योग बनता है नई कारी योजनाओं में और बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे और साजेदारी सफल रहेगी आर्थिक लावमन मुताबिक मिलता जाएगा और आपकी योजनाएं पूरी होंगी बिद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अगहन अध्यापन में सफलता मिल सकती है राज की ये मामलों में सहयोग बना रहेगा और वैवाहिक मामले फलिवूत होंगे निथुन डाशे के जातकों के लिए स्वास संबंदी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए चंद्रमा आपकी रासी से छट में चल रहे है और आपके रासी स्वामी बुद्ध, राहू और सुक्र के साथ दूसरे भाव में चल रहे है इनकी यूती लाव दिलाएगी मगर यदि कोई समस्या पहले से चली आ रहे है तो उचिप चिकत सकी ये परामर्स लेना आवस्यक होगा और आज का दिन आसंकाओं से भरा रहेगा हाला कि कारिषचत की निरंतरता बनी रहेगी साजयदारी के प्रस्ताव लाव दायक रहेंगे और नई कार्योजनाओं के बिस्तार कम मौका मिलेगा सरकारी कामकाज से भी लाव संभव है पारिवारिक महावल संतोस प्रद रहेगा और विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी प्रियास साथक होंगे करकरास के जात्कों को कारेच्षेतर में सफलता मिलेगी और प्रिरणा के स्रोत माने जाएंगे रुकी होई या अधूरी पड़ी योजनाएं पूरी होगी اور सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा नई कार योजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और अतिरिक्त जिम्मेदारी वहण करने पड़ेगी साजेदारी में लाव संभव है, कारेच्छेत के बिस्तार करने में आपका योगदान महत्पून होगा, सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा, हार्थिक पक्ष मजबूत रहेगा और संतान संबंधी बाधाएं खत्म होगी, विध्यातियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास पूरे होगे, सिंग रासी के जात्कों को कारेच्छेत में बिस्तार होगा और खर्च की स्थिति बनी रहेगी, प्रयासों में सहयोग मिलेगा, आत्मिश्वास में वृद्धी होगी और रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे, नई कार्यों जिनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे, सासन सत्ताव और अध्यकारियों का सहयोग बना रहेगा, और रुके हुए काम संपन्ध होगे, आर्थिक लाफ सामाने रहेगा, मगर पेट संबंधी जटिलताओं पर ध्यान डखना चाहिए पारिवारिक दाईत की पूर्ती होगी, और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा, अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास सार्थक होंगे कन्या राशी के जातकों को स्वास्त संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए, बुद्ध का राशी परिवर्तन, स्वास्त के स्वास्त साथ, ग्यावसाई गत्विधियों में रुकावट और अर्चन का संकेत देता है, धैनिक जीवन के क्रिया सीलता में थोड़ा उ किसा निर्देश जारी रहेगा, कुछ रुकते हुए काम संपन्न होंगे और आत्मिश्वास में बिध्धी होगी, बिध्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा, अध्यान अध्यापन में प्रेयास जारी रखे, तुला राशी वाले जातकों के लिए सेहत और आंतर कुर्जा के छेतर में सहयोग मिलेगा, मगर ब्यवसाय की योजनाओं के प्रतीम मन में उतार चड़ाव जारी रहेगा, इस दोरान अपनी योजनाओं के लिए लिए गया कुछ मिरने को सुधारने की आवसकता पड़ेगी और किसी काम में देरी की संभावना बनती है, नका ब्रिष्चिक राशिके जात्कों को मानसिक स्थिर्ता और संयम की आवसकता है, वाणी में तीखापन और कारी वजनाओं में जल्दबाजी और ब्यगरता संभावित है, किसी भावनात्मक पहलू की बारंबारता दिमाग में बनी रहेगी, जिससे निरणय लेने में दिक्क सामान रहेगा, विध्यार्थी अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं धनू राशी वाले जात्मों को अत्यधिक उर्जा महसूस होगी, आपका उर्जा आस्तर सबसे अधिक बढ़ा हुआ होगा, हाला कि वाड़ी में प्रखर्ता और तेज़सीता परिलक्षित होगी, और अनावस्यक उतेजना का दौर आता रहेगा, अपने आपको धैर और सह नियम के साथ नियंतित करना चाहिए, कारचित में रुकावट और गड़बड़ी का अंदेशा बनता है, जबकि आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा, शिक्षा पर द्योगिता के लिए समय अनकूल है, अध्यान अध्यापन में लाव मिलेगा, वैवाहिक मामलों मे सफलता मिलेगी और यात्रा का योग बनता है, मकर राचिवले जद्कों को कारचित में सफलता और आठिक लाव में सहायता मिलती रहेगी, बुद्ध रावु और सुक्र के सात्वे भाव में होने से क्रिया सीलता, आत्मिश्वास और स्वास संबंदी समयदन सीलता बनी रह पर इसितियों को ध्यान में रखते हुए आत्मसयम आवस्यक होगा आर्थिक पक्षामान रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी पारिवारिक सुक्स वहार्द और नीजी संबंदों में ताल मेल बनाये रखना चाहिए कुंब राषि के जातकों के लिए कारिशेट की सकरियता आत्म श्वास में कमी और रचनातमक प्रयासों में बाधाऊं का संकेत मिलता है हाला कि ब्यावसाइक प्रात्मिक्ताओं के आधार पर काम करने का प्रयास करें आपकी असपस्ट सोच और बुधिक और सल का इस्तेमाल लागदायक माहौल पैदा कर सकता है आथिक लाग सामान रहेगा, विवादित योजनाओं में समझोता करना लागदायक रहेगा सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा धार्मिक भावना बलवती होगी, सामाजिक व्यस्तता बढ़ी रहेगी और पारिवारिक सुक्सवाद में रिध्धी होगी मीन राशिके जात्कों के लिए आर्थिक लाव की स्तिती मन मुताविक बनी रहेगी रुके हुए काम संपन्ध होंगे, धैग और सहयम से काम लेते हुए कारिचित में लगे रहें, सफल रहेंगे नई कार्योजनाव में सफल सुरुवात संबह होए, नीजी निवेस के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा पारिवारिक सहयोग और प्रेरणा जारी रहेगी और साजेदारी के काम लाहुतायक रहेंगे मगर कुछ कामों में नकारात्मक भावना भी पैदा हो सकती है, जिससे आपकी दक्षता प्रभावित होगी हाला कि वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, होम नमाशिवाय